बड़ी खबारा भोतक से जहां अर्धनगने हालत में युफ्ती का शव पाया गया है 11 दिन पहले दिली से अफरन हुआ था युफ्ती का अर्धनगने शव जमीन में गड़ा हुआ पाया गया है हत्या कर 90 किलो मीटर दूर मेहम में शव मिला है दो साथी कलाकारूं पर हत्या का शक चताया जा रहा है 11 मई से लापता चल रही थी यूट्यूबर संगिता और फिव्या नौर्थ दिली के थाने में अफरन का केस परिवारवालों की तरफ से दर्स कराया गया था अर्दनग नहालत में मेहम बाइपास पर शव पाया गया है साथी कलाकारूं पर आरोप लग रहा है इसको गाव भेनी बैरोगनाजबिक मिली थी तो कल शाम तक इसकी शनाक्त नहीं हो पाई थी हमने इसको ऐसे अन्नों डैड बोड़ी में इसको हमारे मोट्री में रखवा दिया था तो हमें पता लगा कि इस डैड बोड़ी के संबन में दिल्ली जाफरपूर थाने में एक एक फ़ाय लोग जो रखे तो हमने दिल्ली संबन्जी थाने से संपर किया तो पता लगा कि वहां पर ना यह एफ़ाय लोग जो रखी है और इस लड़की की शिनाक्त संगीता डोटर उप सत्यवीर जाफरपूर के पास ही रहते हैं उस लड़की के रूप में हुए इसकी पचान तो वहां पर इसकी अभी एफ़ायर जो लोग जो रखी है तो आज दिल्ली पुलिस हैं भी हमारे जैसे लोकल अरिया में आ रखी थी उन्होंने जो आरोपी है अनील है ये सी सरकास गाओं का है तो उसको गिरफतार भी कर लिया और उसको पांस देंगे रिमांड पे ले रखा है तो जैसे हमार तो अभी वो केस दिल्ली पुलिस को ट्रांसफर कर दिया जाएगा वो इसके आएगी इन्वेस्टेशन करें तो उन्होंने दिल्ली पुलिस के ने अपनी कारवाई चालो कर दी तो नहीं मिली थी लेकिन उन्होंने शक्ता के शैद यह लड़का हो सकता है तो उस शक्त के अदार पे उन्होंने 365 IPC की एफ़ाय लोज कर वाई थी 11 तारिश लड़की लापता थी तो देखे ग्यारा दिन पहले दिल्ली से अफरंड किया गया था और अब रोतक के महम में काजवाराय की अधना इन्हालत में जमीन में गड़ा हुआ पाया गया है युफ्ती का शर्फ जिसके बाद हर कंप मच गया पूरे मामले की जाच परताल में जो खुले से वो जुट कई है स्ताथी कलाकारों पर ही आरोप लग रहा है हत्या किये जाने का नौट दिली के थाने में केस परिवारवालों की तरफ से दर्स कराया गया था युफ्ती के लापता होने का पुलिस की तरफ से मामले की जाच परताल शुरू की गई और उसके बाद ये पता चला कि महम में शव गाड़ा गया है जारा की सेर में चोट के निशान भी कुछ पाय गए हैं युफ्ती की जो पहचान है वो दिली की यूट्यूबर संगिता उर्फ दिव्या के तौर पर कुई है 11 मई से लापता चल रही थी जो युफ्ती है परिजनों ने अफरण का केस दर्स कराया था दिली से अफरण करने के बाद हत्या करशब को करीब 90 किलो मीटर दूर मेहम में गाड़ दिया गया था सुचना मिलते पुलिस मौके पर पहुंची लड़की की परिजन देरात रोतक पहुंचे परिजनों को सुचना दी गई थी रोतक जिले के महम कस्वे की बाइपास पर भैनी भैरो फ्लाइवर के पास बड़े इसरा जाने वाली सड़क के मोहाने पर किसी का शव दबा हुआ है असल में व्यक्तिवान लगुशंका के लिए आया था तो उसने मिट्टी से एक हाथ निकला हुआ दिखा सूचना की बाद पुलिस मौके पर पहुँची ड्यूटी मजिस्ट्रेट तैसिलदार मदनलाल के निगरानी में जमीन को खोदा गया शव को बहर निकाला गया तो पता चला कि शव महिला का है आधे शरीर प्रकपड़े नहीं थे चहरा भी लगभग खत्मों हो चुका था